A textile manufacturer has taken floating interest loan of rupees forty lakhs on 1st April 2021. तो एक टेक्सटाइल का मैन्युफैक्चरर है, उसने 1 अप्रैल 2021 को 40 लाख लाख रुपए का लोन लिया है और ये जो लोन लिया है ये फ्लोटिंग रेट के ऊपर लिया है। The rate of interest at the inception of the loan is 8.5% per annum. Interest to be paid every year on 31st March and the duration of loan is 4 years. अब ये जो लोन इसने लिया ना 40 लाख रुपए का, ये लोन है 4 साल के लिए, नहीं 4 साल बाद इसको जो ये 40 लाख रुपए की जो लोन की रिपेमेंट है ये 4 साल बाद करनी पड़ेगी। लेकिन इसको जो इंटरेस्ट है ना वो हर साल के एंड में, यानी थर्टी हर साल का जो थर्टी फर्स्ट मार्च होगा ना उस दिन इसको पेमेंट करनी है। लेकिन किस रेट पे पेमेंट करनी है वो तो उसे थर्टी फर्स्ट मार्च को ही पता चलेगा, क्योंकि ये फ्लोटिंग है और हर साल जो थर्टी फर्स्ट मार्च का जो भी रेट होगा ना उस रेट पे इसको पेमेंट करनी पड़ेगी। लेकिन अभी जो फिक्स इंटरेस्ट रेट जो चल रहा है ना मार्केट में वो चल रहा है एट पॉइंट फाइव परसेंट का। In the month of October 2021, the central bank of the country releases following projections about the interest rates likely to prevail in the future. अब अभी क्या हुआ है ना, अभी इसने अप्रैल में लोन लिया था, ठीक है, और अभी आ गया है अक्टूबर। अभी 31 मार्च नहीं आया, अभी 31 मार्च से पहले अक्टूबर में ही जो आरबीआई है उसने जो इंटरेस्ट रेट की जो प्रोजेक्शन है ना, ईयर एंड की प्रोजेक्शंस, वो आरबीआई ने कर दी। तो आरबीआई ने बोला कि इस साल अभी ये अक्टूबर चल रहा है तो मार्च में जो इंटरेस्ट रेट रहने वाला वो 8.75 रहने वाला, उसके नेक्स्ट ईयर में जो इंटरेस्ट रेट है वो 10%, उसके बाद 10.5%, उसके बाद 7.75% रहने वाला। ये आरबीआई ने प्रोजेक्शन करी है, ये एक्चुअल में रेट नहीं है, ये प्रोजेक्शन है कि आरबीआई ऐसा प्रोजेक्ट कर रहा है कि ऐसे ऐसे करके रेट होगी। जब आप देखोगे ना तो रेट देखो यहाँ पे बढ़ते जा रहा है, पहले 8.75 है, फिर 10% हो गया, फिर 10.5% हो गया, फिर आखिर में फिर घट रहा है 7.75%, यानी एक साल में घट रहा है, बाकी हर साल में बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। और अभी करंट में रेट क्या है, जब ये लोन ले रहा है, जब ये लोन ले रहा है तब की रेट सिर्फ 8.5% है, यानी लोन की जो इंटरेस्ट रेट है वो क्या है, बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है, ठीक है। Show how this borrowing can hedge the risk arising out of expected rise in the rate of interest when he wants to peg his interest cost at 8.5% per annum. अब क्या है ना कि अब इसको रिस्क लग रहा है कि भैया आरबीआई अगर ऐसा प्रोजेक्शन कर रहा है आरबीआई कि इंटरेस्ट रेट इस इस तरीके से बढ़ते हुए दिखा रहा है तो मतलब इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा। अब इसको डर लग रहा है कि यार अभी जब मैं बैंक से इंटरेस्ट लेने के लिए गया ना तो वो 8.5 था, लेकिन अभी इंटरेस्ट हर साल बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, तो मेरे को क्या करना है ना, ये जो रिस्क है ना इंटरेस्ट रेट के इंक्रीज का, इसको मेरे को हेज करना है। तो यही हमसे सवाल पूछा है कि ये किस तरीके से इंटरेस्ट रेट का जो इंक्रीज है उसको रिस्क को हेज करे कि जो उसको इंटरेस्ट रेट है ना वो इफेक्टिवली 8.5% ही पड़े। तो क्या फिर ये क्या करेगा, तो देखो ये अपनी जो स्ट्राइक, ये ना एक ऑप्शन ले लेगा। ऑप्शन कौन सा लेगा, ये ऑप्शन लेगा, कॉल ऑप्शन लेगा। ये क्या लेगा, ये कॉल ऑप्शन। कॉल ऑप्शन मतलब कि जब मतलब कि इसके पास ऑप्शन होगा कि 8.5 परसेंट पे क्या कर सकता है, बोरो कर सकता है। 8.5 परसेंट पे क्या कर सकता है, बोरो कर सकता है। तो ये कॉल ऑप्शन लेगा। तो कॉल ऑप्शन का जो नोशनल प्रिंसिपल होगा वो तो वही चालीस लाख रुपए होगा, है ना। स्ट्राइक रेट कितना होगा, यानी किस रेट पे लेना चाहता है, तो 8.5 परसेंट पे लेना चाहता है। और जो कैलकुलेशन होगी इंटरेस्ट की वो कब होगी यार, जाहिर सी बात है हर थर्टी हर ईयर के जो थर्टी फ़र्स्ट मार्च होगा उस पर इंटरेस्ट की कैलकुलेशन होगी, ठीक है। ड्यूरेशन क्या है, ड्यूरेशन वही चार साल का ड्यूरेशन अपना, और प्रीमियम जो भी होगा ये तो आप पास में पार्टीज को नेगोशिएट करना पड़ेगा। तो फर्स्ट तो बिल्कुल थ्योरी वाला पार्ट है, ये इसमें ऐसा कुछ है नहीं फर्स्ट वाले पार्ट में। अब सेकंड वाला पार्ट देखते हैं। Assume that the premium negotiated by both the parties is 0.75% to be paid on 1st October 2021 and the actual rate of interest on the respective due dates happens to be as on 31st March 2022 10.2%, उसके बाद के ईयर का है 11.5%, उसके बाद का है 9.25% और उसके बाद का है 8.25%। Show how the settlement will be executed on the prospective interest due dates. यहाँ पे रिस्पेक्टिव होना चाहिए, रिस्पेक्टिव इंटरेस्ट ड्यू डेट्स। अब ये कह रहा है कि फर्स्ट पार्ट में हम इस हमने बोला था कि प्रीमियम क्या देना पड़ेगा, प्रीमियम जो भी भाई जो भी दोनों पार्टीज आपस में नेगोशिएट करेंगे वो प्रीमियम आपको पे करना पड़ेगा। अब सेकंड पार्ट में बोला है ना कि प्रीमियम इन्होंने नेगोशिएट कर लिया है, प्रीमियम किस रेट पे नेगोशिएट किया है, कह रहा है कि जो भी आपका लोन अमाउंट है यानी जो भी प्रिंसिपल अमाउंट है उसका 0.75% आपको प्रीमियम पे करना पड़ेगा। और ये प्रीमियम पे कब करना पड़ेगा, देखो अक्टूबर में क्या हुआ, अक्टूबर में जो आरबीआई है उसने प्रोजेक्शन बताई और अक्टूबर में ही क्या करेगा, ये मार्केट में जाएगा कॉल ऑप्शन परचेज करने के लिए, तो यानी प्रीमियम भी इसको अक्टूबर में ही पे करना पड़ेगा ना। तो यही यही बात यहाँ पे कह रखी है, इसको 0.75% पे करना है प्रिंसिपल अमाउंट का। कब पे करना है, एक अक्टूबर को। क्यों? क्योंकि एक अक्टूबर को ही मार्केट में आया है कॉल ऑप्शन परचेज करने के लिए। फिर ये जो क्वेश्चन है ये आगे कहता है कि आरबीआई ने तो प्रोजेक्शन करी थी कि भाई जो प्रोस्पेक्टिव रेट्स हैं वो ये ये हो सकती हैं, 8.75% हो सकता है, 10% हो सकता है नेक्स्ट ईयर, फिर उसके नेक्स्ट ईयर 10.5% हो सकता है। लेकिन जो एक्चुअल इंटरेस्ट रेट जो मार्केट में हुई वो कितनी हुई, वो हुई फर्स्ट ईयर के एंड में 10.2%, सेकंड ईयर के एंड में 11.5% और थर्ड ईयर के एंड में 9.25% और फोर्थ ईयर के एंड में 8.25% हुई। अब हमें बताओ कि जो इंटरेस्ट जिस दिन आपको पेमेंट करना है यानी थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को किस तरीके से सेटलमेंट होगा, ठीक है। अब देखो आपने कॉल ऑप्शन परचेज किया है, ठीक है, यानी आपके पास राइट है कि आप 8.25% पे क्या कर सकते हो, आप लोन बोरो कर सकते हो। अब अगर अब मार्केट में आपकी रेट फ़र्स्ट ईयर के एंड पे क्या हो जाए, टेन पॉइंट टू परसेंट हो जाए, तो क्या आप ये कॉल ऑप्शन अपना एक्सरसाइज करोगे? बिल्कुल करोगे। क्यों? क्योंकि मार्केट में ten point two, ten point two percent पे आपको लोन मिलेगा और आप एट पॉइंट फाइव परसेंट पे खरीद सकते हो, तो आप बिल्कुल जो है वो अपना कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे। तो जब अपना कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे तो आपको जो मार्केट है वो मार्केट से कितनी पेमेंट रिसीव होगी? तो देखो टेन पॉइंट टू परसेंट पे मार्केट में इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा, आप एट पॉइंट फाइव पे जो है वो एक्सरसाइज कर सकते हो। यानी जो आप जो पेमेंट रिसीव करोगे कितना करोगे, इन दोनों का डिफरेंस ही तो रिसीव करोगे ना। यानी एक तरीके से आपने टेन पॉइंट टू में जहाँ से आपने एक्चुअल में लोन लिया था वहाँ पे आपने टेन पॉइंट टू में क्या किया, इंटरेस्ट दिया, और इन दोनों का डिफरेंस यानी one point seven zero percent market से आपने वापस ले लिया, यानी इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट आपको, आपको कितना पड़ा, एट पॉइंट फाइव परसेंट का ही पड़ा। तो किस तरीके से ये डिफरेंस निकालेंगे, तो market rate minus strike rate, strike rate, ठीक है। तो कंपनसेशन कितना मिलेगा, sixty eight thousand. Forty lakh का प्रिंसिपल है, उसका one point seven five percent करोगे तो सिक्सटी एट थाउजेंड। उसी तरीके से ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर को भी होगा, लेकिन ट्वेंटी फाइव को नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ट्वेंटी फाइव को जो आप रेट देखोगे ना, तो ट्वेंटी फाइव को रेट एट पॉइंट टू फाइव, यानी जो इसकी जो स्ट्राइक प्राइस है ना एट पॉइंट फाइव, इससे भी कम हो गई, इसकी स्ट्राइक प्राइस से भी रेट कम हो गई। तो जो मार्केट में ये जो लोन है ये एट पॉइंट टू फाइव पे है और आपके पास ऑप्शन है कि आप eight point two, eight point five पे खरीद सकते हो, यानी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव महंगा पे आप खरीद सकते हो। तो क्या आप महंगा पे खरीदने जाओगे? नहीं ना, आप मार्केट से ले लोगे। तो यानी एक तरीके से मैं ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे क्या करेगा ये फोर्थ ईयर के एंड में जो कॉल ऑप्शन है ना, ये कॉल ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करेगा। तो कॉल ऑप्शन को जब ये एक्सरसाइज नहीं करेगा तो जाहिर सी बात है इस, इसको मार्केट से किसी भी तरीके का कोई कंपनसेशन नहीं मिलेगा। अगर ये एक्सरसाइज करता ना तो उल्टा इसको मार्केट को पे करना पड़ता। क्यों? क्योंकि मार्केट जो रेट है वो एट पॉइंट टू फाइव की है और ये एट पॉइंट फाइव पे जो है वो करता लेता, यानी ये तो मार्केट ज़्यादा ले रहा है ना, यानी इसको तो लॉस होता, ठीक है। तो कोई कंपनसेशन इसको रिसीव नहीं होगा। अगर आप वैसे फॉर्मूला लगा कर भी देखो तो ये देखो यहाँ पे है 8.25 मार्केट में, यहाँ पे स्ट्राइक रेट क्या है 8.5, आंसर करोगे तो आंसर आपका नेगेटिव में 0.25% आएगा, यानी फिगर नेगेटिव में आ रही है, मतलब आप कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करोगे, कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं करोगे तो आपको, आपको कोई कंपनसेशन नहीं मिलेगी। जबकि जो शुरू के तीन पीरियड थे यानी 22, 23, 24, इसमें आप देखोगे तो जो यहाँ पे जो नंबर आ रहा था ये पॉजिटिव में आ रहा था ये, तो हम क्या कर रहे थे, कॉल ऑप्शन को एक्सरसाइज कर रहे थे, ठीक। तो ये सवाल आपका हो गया, बहुत ही ईजी था, बहुत ही ईजी पीजी सवाल था। अगर आपको कॉन्सेप्ट भी नहीं पता ना तो बिना कॉन्सेप्ट के भी आप ये सवाल कर सकते हो बड़े आराम से। तो हो गया आपका सवाल।